कि एक बार अगर किसी को चिकन गुणिया हो जाता है तो चिकन गुणिया ठीक हो जाने के बावजूद भी हपतों तक या कई बार तो मैनों तक पेशन को जोड़ों का दर्द रहता है तो में डोक्टर देखा चोकसी इस्टुडियो में आपको बताऊंगी कि कौनसी उम्यपितिक मेडिसिन लेनी चाहिए ताकि आपका जोड़ों का दर्द कंप्रीटी ठीक हो चाहिए सबसे पहली मेडिसी में कारबो वेचन इसको ढक कुण में तर्द पानि रजोड़ों का एक और अगर उसके बात बहुत पैंस के पानि लें सकते हो अगर आपको लगता है कि कार्बोवेश 200 लेने के बाद मुझे पेन में रिलीफ तो हुई है लेकिन मेरा पेन कम्पलेटी ठीक नहीं हुआ है तो आप कार्बोवेश वर्नेम ले सकते हो दूसरी मेडिसीनी रश्टोक्स और आपको ऐसा है कि बहुत लंबे टाइम कि अगर ऐसे सिंटम से तो आपको रश्टोक्स 200 लेनी है रश्टोक्स 200 की एक डोस लेने के बाद अगर जरूरत लगी तो आपको उसे पानी में डाइडूट करकर तीन बार याद चार बार आप लेसकते हो चरूरत पड़ी तो आप दो दो कॉंटा पर पर रईपीट कर सकत सेम कारबोवेज की तरह अगर आपको लगी की रस्ट्रक्स 200 लेने के बाद मुझे पेन में रिलीवती हुए लेकिन मेरा पेन कम्पलीट नहीं हुआ है तो आपको रस्ट्रक्स 1 M की डोज लेने हैं अकट आपको रस्ट्रोक्स के जैसे ही सिंटम्स है, मतलब कि लंबा टाइम बेटने के बाद खड़े होते हैं, तो जोइन्ट इतने स्टीफ हो जाते हैं कि खड़े होते वक्त बहुत शीवेर पेन होता हैं, बहुत ही ज़्यदा शीवेर पेन है तो आपको स्टेलेर मेडिया 2 सब्सक्राइब किजिए तक मेरे आने प्रेंट के साथ सेर किजिए ताकि सबको उसका बेनेफिट मिले सब्सक्राइब किजिए तक मेरे आने बारे हर विडियो की नोटिफिकरस आपको मिल चाहें थेंक ये